सो फ्रेंड्स आज का वीडियो एक बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ऐसा पैक शेयर करने जा रही हूँ। सर्दी आने लगती है और बहुत से लोग परेशान होने लगते हैं अपनी स्किन को लेके, क्योंकि सर्दियों में उनका रंग काला पड़ने लगता है, उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई, बेजान हो जाती है, रूखी सूखी खुरदरी होने लगती है।
तो
इन सब समस्याओं का तोड़ लेकर मैं आज आई हूँ। आज एक ऐसा पैक शेयर कर रही हूँ गाइस जो आपकी स्किन को निखारेगा, आपकी स्किन पर एक अच्छा ब्लीच का काम करेगा, आपकी स्किन को हाइड्रेट रखेगा।
इस पैक के इस्तेमाल से आपका रंग गोरा तो होगा, स्किन भी सॉफ्ट एंड सबल मक्खन जैसी मुलायम हो जाएगी। साथ ही साथ ये आपके हाथ पैरों को भी बहुत ही अच्छा निखार देने वाला है।
सो, आज की ये होम रेमेडी के रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। So keep watching.
Hi everyone, welcome back to my channel. I am Vibha. Friends, मैं इस चैनल पर ब्यूटी से रिलेटेड होम रेमेडीज आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। यदि आपको मेरी रेमेडीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ विद बेल आइकन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So let's start the video.
So so, इस अमेजिंग होम रेमेडी को बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया एक क्लीन बाउल और उसमें एक चम्मच के करीब मैं यहाँ लेने जा रही हूँ आटा, जो कि हम सभी के घरों में होता ही है। फ्रेंड्स, आटा खाने के साथ साथ हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा स्मूथ सबल बनाता है, हमारी स्किन को बहुत अच्छे से क्लींस करता है। और आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें ऐड की है सूजी, जो कि हमारे कॉम्प्लेक्शन को वाइटन अप करने के साथ साथ हमारे फेस पर बहुत अच्छा स्क्रब का काम करती है।
और एक चुटकी भर हल्दी ऐड की है, जो कि हमारे फेस पर एक्ने पिंपल्स होते हैं उन्हें हील करती है, साथ ही उनके जो स्कार्स रह जाते हैं उन्हें लाइटन अप करती है। सो यहाँ चुटकी भर हल्दी ऐड करने के साथ साथ मैंने एक चम्मच के करीब इसमें ऐड किया है हनी यानी कि शहद, जो कि हमारी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, उसके साथ साथ हमारी स्किन पर चमक लाता है, हमारी स्किन को हेल्दी रखता है।
सो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूंगी हाफ लेमन की कुछ ड्रॉप्स। लेमन में विटामिन सी होता है जो हमारी स्किन के कॉम्प्लेक्शन को बहुत ज़्यादा वाइटन अप करता है, हमारे फेस पे जो भी डार्क स्पॉट्स वगैरह होते हैं उन्हें रिमूव कर हमारी स्किन पर एक अच्छा ब्लीच का काम करता है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा टैनिंग है, अनइवन टोन आपकी स्किन है, बहुत ज़्यादा मार्क्स हैं, डार्क स्पॉट्स हैं आपके फेस पर, तो आप अपनी स्किन पर विटामिन सी यानी कि लेमन का यूज़ जरूर किया करिए किसी भी चीज़ के साथ मिक्स करके।
सो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूँगी आलमंड ऑयल हाफ स्पून के करीब। अगर आपके पास है तो आप इसे ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ कोकोनट ऑयल का भी यूज़ करते हैं। ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन को हाइड्रेट रखता है, हमारे फेस पर एक चमक लेके आता है। खोई हुई डलनेस, ड्राइनेस को ये दूर कर हमारी स्किन को हेल्दी रखता है। सो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को मैंने एक बाउल में ले लिया है और अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर इनमें से आपको कोई चीज़ सूट नहीं करती या फिर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। सो अब इसका एक अच्छा सा पेस्ट बनाने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ कच्चे दूध का। सो आप चाहें अगर दूध का यूज़ कर सकते हैं या फिर रोज़ वाटर, दही का भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं इसका एक पेस्ट बनाने के लिए। सो दूध की हेल्प से मैंने इसका एक पेस्ट बना लिया है और इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे कम से कम एक से दो मिनट के लिए मैं बनाने के बाद छोड़ दूंगी ताकि इनमें जो भी चीज़ें मैंने ऐड की हैं जैसे कि सूजी, वो अच्छे से फूल जाए और अपना काम करे। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से सारी चीज़ें मिक्स कर लीजिए। ये एक बहुत ही अच्छी कमाल की रेमेडी है, आपके फेस की जितनी भी टैनिंग है, ड्राइनेस, डलनेस है उसे दूर करेगी, आपकी स्किन को एकदम फेदर टच, एकदम मक्खन जैसी मुलायम बनाएगा ये पैक। आपके कॉम्प्लेक्शन को बहुत ज़्यादा फेयर करने वाला है। इसके इस्तेमाल से आप पार्लर वाला फेशियल तो बिल्कुल ही भूल जाएंगे, बिल्कुल वैसा ही निखार
निखार लाने वाला है ये पैक।
सो चलिए देखते हैं कि इसे फेस पर कैसे अप्लाई करना है ताकि आपके इसके रिजल्ट जो हैं वो भर भर के मिले, अच्छे वाले मिले। सो फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी को जब भी अपने फेस पर अप्लाई कर रहे हैं तो आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए। सो यहाँ मैंने एक वेट वाइप की हेल्प से अपने फेस को क्लीन किया है। वैसे मेरे फेस पर कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इसे एक वाइप से मैंने इसे रिमूव कर लिया, अपने फेस को क्लीन कर लिया है। उसके बाद जो हमने जो पैक बनाया था उसको मैं अच्छे से और मिक्स कर लूँगी और अब मैं एक फिंगर की हेल्प से या फिर आप कोई ब्रश की हेल्प से भी इसे अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल क्रीमी लाइक कंसिस्टेंसी है गाइस। फेस पर जो इसे हम अप्लाई करेंगे वो एक अच्छी थिक लेयर में अप्लाई करेंगे, कोई भी पार्ट फेस का हम नहीं छोड़ेंगे। अंडर आई वाले पार्ट पे हमें ज़्यादा ध्यान रखना है क्योंकि वहाँ की स्किन बहुत ही ज़्यादा नाजुक होती है और आई में ना चला जाए उसका भी हम खास ख्याल रखेंगे। सो, इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मैं धीरे धीरे करते हुए अपने पूरे फेस को कवर करूंगी। फ्रेंड्स, ये पैक आपके चेहरे को झुर्रियों से फ्री करेगा और आप जब इसे ट्राई करोगे ना, लगाओगे ना, तभी आपको समझ में आएगा कि हाँ ये बहुत ही अच्छा काम करने वाली है।
एंटी ये एंटी एजिंग मास्क आप पूरे चेहरे पर अच्छे से लगाइए। ये मास्क इतना लाइट है
है कि इसे आप आंखों की जो नीचे झुर्री आ जाती है वहाँ ईजिली लगा सकते हैं। वहाँ का पोर्शन बहुत ही ज़्यादा हमारा सॉफ्ट होता है, तो इस क्रीम की हेल्प से आप वहाँ की रिंकल्स को बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं।
सो ये क्रीम आपको इस तरीके से लगा लेनी है
और इसको स्किन पर वर्क करने के लिए छोड़ दूंगी। सो इसके लिए मैं इसे 15 से 20 मिनट के लिए अपनी स्किन पर अच्छे से छोड़ दूंगी ताकि ये अच्छे से वर्क करे, मेरी स्किन में बहुत अच्छे से पेनिट्रेट करे।
सो, मैं आपसे मिलती हूँ ब्रेक के बाद।
सो, यहाँ मेरे 20 मिनट कंप्लीट हो गए हैं और ये पैक ज़्यादा ड्राई नहीं हुआ है क्योंकि अभी विंटर्स आ रही हैं, फैंस ऑफ हैं, तो ये हमारे फेस पर अच्छे से अभी नहीं सूखेगा और हमें इसे सुखाना भी नहीं है। सो, गुनगुने पानी की हेल्प से मैं इस जो पैक है इसको रिमूव करूंगी। पैक रिमूव करने के लिए हम पानी का जो यूज़ करेंगे, साथ ही हम सर्कुलर मोशन पे अपने फेस की मसाज भी करेंगे इस पैक को रिमूव करने के लिए। तो इससे हमारे फेस की जो है वो मसाज भी हो जाएगी, जिससे हमारे फेस का जो ब्लड सर्कुलेशन है बहुत अच्छे से रन करने लगेगा और हमारे फेस का जो ग्लो है वो मेंटेन रहेगा। अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा डल हो गया है तो उससे आपका ग्लो वापस आएगा। सो, इस तरीके से मैं अपने पूरे फेस की इस मास्क के थ्रू कर लूँगी मसाज। Then उसके बाद किसी भी वाइप से या फिर किसी भी हैंकी से आप गीला करके अपना जो जी ये मास्क है उसे रिमूव कर सकते हैं। सो, यहाँ मैं स्पंज की हेल्प से, एक वेट स्पंज की हेल्प से अपना जो ये मास्क है उसे रिमूव करूँगी। Then उसके बाद मैं अपना फेस वॉश अच्छे से कर लूँगी, कोई भी पार्टिकल आपके फेस पर नहीं रहेगा जिससे।
सो, आप जैसे जैसे इस पैक को रिमूव करते जाएँगे आपको आपका फेस का जो ब्राइटन अप होता है वो खुद नज़र आता जाएगा। आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो जाएगी स्मूथ एंड सॉफ्ट हो जाएगी। सो, यहाँ मैंने अपने फेस को अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है तो मुझे अपनी स्किन काफ़ी ज़्यादा refresh young and youthful feel हो रही है। एकदम सॉफ्ट सी स्मूथ सी स्किन होगी। आप इसे ट्राई करेंगे तो रिजल्ट आपको खुद तभी पता चलेंगे। सो, अगर आपको इस पैक को लगाने के बाद अगर आपकी स्किन हल्की सी ड्राई लगे तो आप डी I Y serum यहाँ फेस पर अप्लाई कर सकते हैं या फिर आपको जो भी सीरम सूट करता है वो सीरम आप अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं या फिर कोई मॉइस्चराइजर भी आप फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। सो, यहाँ फिंगर की हेल्प से थोड़ा सा मैंने जो ये डी I Y serum है अपने फेस पर अप्लाई कर लिया है। फ्रेंड्स ये जो रूटीन है वो मैं आपको इवनिंग का रूटीन अपना आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस इवनिंग रूटीन को आप मॉर्निंग में भी कर सकते हैं। सो, इस तरीके से मैंने फिंगर की हेल्प से अपने पूरे फेस पर अप्लाई किया है सीरम एंड उसके बाद में हल्के हाथ से अपने फेस की मसाज भी करने जा रही हूँ ताकि जो ये हमारी क्रीम है वो अच्छे से हमारी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए और इसके रिजल्ट्स हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे मिलने वाले हैं। सो, इस तरीके से आप क्रीम लगाइए हल्के हाथ से मसाज कीजिए और आप देखेंगे कि आपके जो फेस का जो मॉइस्चर है वो लॉक हो जाएगा आपके फेस का जो ग्लो है वो बना रहेगा। आपके फेस से स्किन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएँगी। आपके फेस पर काफ़ी ज़्यादा रिंकल्स हैं या फिर डार्क स्पॉट्स हैं इस रेमेडी एंड इस सीरम को आप अपने फेस पर अप्लाई करेंगे तो आप इन सब चीज़ों से निजात पाएँगे। ये होम रेमेडी हमारे फेस पर एंटी एजिंग का काम करती है, हमारे फेस पर जितने भी ब्लिमिशेज हैं, हाइपर पिगमेंटेशन है, उन सबको रिमूव भी करती है। सो, इस तरीके से मैंने इस क्रीम को अपने फेस पर अप्लाई कर लिया है। आप मेरे फेस का ग्लो आई थिंक आपको वीडियो में विजिबल हो पा रहा होगा, आप देख सकते हैं। सो, आप भी इस क्रीम को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, सारी चीज़ें ही हमारी किचन में अवेलेबल हैं। इस पेस्ट को बनाने में, इस रेमेडी को बनाने में हमारी कॉस्ट जो है वो ज़ीरो के बराबर आई है। सो फ्रेंड्स आप ये वाला ग्लो पाना चाहते हैं तो इस वाली रेमेडी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। सो फ्रेंड्स विंटर्स में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, डल हो जाती है, धूप में बैठने के कारण हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डार्क भी पड़ने लगती है। सो, इस रेमेडी से आप इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। सो, आप भी इस रेमेडी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसके रिजल्ट्स कैसे मिले। आई होप गाइज आज की वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रही होगी। सो, वीडियो का कोई भी पार्ट आपको हेल्पफुल एंड यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ऐसे और वीडियोस के लिए।
और।
So thank you for watching, take care.